हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल, होप करता हूँ आपको स्टोरी पसंद आ रही है, तो सपोर्ट बनाए रखिए, वीडियो को लाइक कर लेजे और चैनल को सब्सक्राइब करना बागी है, तो वो भी कर लेना, तो अब स्टोरी शुरू करते हैं, यहाँ आर्डो हमने काफी लंबा सफर तै कर लिया, फूरी आर्मी ठकी हुई है, और लगता है, आगे का रास्ता और पर फिला है, अब हमें थोड़ा आराम करना चाहिए, तब यार्डोस कहता है, क्या कहा तुमने आराम, एरिक, मुझे नहीं पता था, तो मंदर से इतने कमजोर हो, मगर एक बाद ध्यान से सुन लो, यहां आराम करने का मतलब मौत है, यह गैनिबल्स का हिलाका है, तो जितना जल्दी हो सके, हमें से पार करके शैडो हिल्स पर पहुँचना होगा, अब आर्डोस अपनी आर्मी के साथ और तेजी से आगे बढ़ता है, लेकिन तब ही उसकी आर् आर्मी खबरा जाती है, तबी आर्डोस कहता है, लगता है, वो नेन से जाक चुके हैं, सबी लड़ने के लिए तेयार हो जाओ, फिर एरिक कहता है, मगर लड़े किस से अभी तक एक भी कैनिबल नहीं दिखाई दिया, और हमारे सो से ज़्यादा लोग गायब हो गए, तब आर्डोस गुसे में आकर एक पाउरफुल एनरजी चार्ज करके सीधा जमीन पर ही मारता है, जिससे बरफिली जमीन दसने लगती है, और उसमें आर्डोस की आर्मी के लोग ही गुश जाते हैं, अब टिसेरा कहती है, ये तुम हमें कहां ले आए हो आर्डोस, हमें वापिस लोड जाना चाहिए, इस पर आर्डोस कहता है, मैं हार नहीं मानूँगा टिसेरा, मेरे पिता इस रास्ते को पार कर चुके हैं, और अब मैं भी इसे पार करूँगा, और महान विजार केरागन से मिलूँगा, क्योंकि अब वही है, जो मुझे सेडाला की गर्ति दिला सकते हैं, तब ही आर्डोस को अचानक से कई कैनिबल सेन दिखाई देते हैं, फिर वो सीधा उनी से भिड़ने चौता है, लेकिन उससे पहले ही आर्डोस को जमीन में खीच लिया जाता है, अब ऐसे ही कैनिबल्स आर्डोस की पूरी आर्मी कायब कर देती है, इसके बाद सीन जा आते ही सभी लोड काउंसिल में आ जाते हैं, जहां वजीटा उन्हें बताता है, करक्शन अब कैद में है, और आर्डोस पाग चुका है, उसका कासल पूरा खाली था, मगर वहाँ के लोगों का कैना है, वो नौर्थ में गया है, तब ही यामोशी कहता है, नौर्थ में तो ह आई हिल्स बलर्ड कैवन और उसके पार है शैडो हिल्स, लेकिन बलर्ड कैवन तो शापित है, वहाँ कैनिबल के डर से कोई नहीं जाता, तब ही वजीटा कहता है, शापित मतलब, फिर यामोशी बताता है, आज से कई सालों पहले इस प्लैनेट का नाम सेह जीन था, और य होता था, जो कि अपने मैजिक से लोगों की बिमारिया और परेशानिया दूर करते थे, मगर कुछ विजार्स के पास ऐसी विनाशक शक्तिया आ गई थी, जिसका एक्सपेरिमेंट उन्होंने लोवर सेन पर किया, यानि की हाप लड़ वालों पर, जिससे वो सभी इविल ब रुके, राजाओं ने इविल सेन को बनने दिया, और उन विजार्स ने कई हाप लड़ सेन में दार इविल एनरजी भर दी, और फिर ऐसे, सभी राजाओं ने इविल सेन को हतियार बना लिया, और पूरे प्लैनेट पर इविल सेन तबाई मचाने लगे, फिर इसे ही रोकन के लिए लोड अकुमो सामने आए उन्होंने ठान ली थी सभी विजाड को मारने की ताकि फिर कोई इविल से ना बना सके तभी लोड अकुमो ने एक एक करके सभी राजाओं को हराना शुरू किया और उनके विजाड को मारना शुरू किया जिन भी राजाओं ने उनके सामने गुटने नहीं टेके वो सभी मारे गए और फिर इसी डर से बचे वे विजाड स्नो कैवन में छुप गए लेकिन अकूमो ने उन्हें धून निकाला और सभी को वहीं दफन कर दिया जिस वज़े से कहा जाता है एक साथ इतने विजाड मरने से वो जगा शापित हो गई और उनके मुर्दों ने ही कैनिबल्स का रूप ले लिया तब ही से लोड अकूमो ने वो जगा ही बैन कर दी है अब वजीटा कहता है इसका मतलब आर्डोस वहां नहीं जाएगा तो फिर वो कहां हो सकता है इस पर यामोशी कहता है हम उसे हाई हिल्स तक ढून सकते है माई किंग तबी जिन कहता है किंग वजीटा हम ध्यान दे तो वाइल्ड फोरेश्ट के नोर्थ में बलर्ट कैवन है मगर आर्डोस के आईलेंड के नोर्थ में रिवर स्टोन है इस पर राइकून कहता है तुम कहना क्या चाते हो कि रिवर स्टोन में वो छिप सकता है और अगर आर्डोस ने ऐसा किया तो वो उसकी सबसे बड़ी कलती होगी अब वजीटा राइकून को रिवर स्टोन और या वजीटा आप इसे ले जाना भूल गए थे फिर वजीटा कहता है शुक्रिया टॉरेन और टायरा आप लोगों ने मुझे अपना किंग माना है तो अब अपनी शपत लो फिर टॉरेन और टायरा वजीटा की नाम की शपत लेते हैं कि मरते दम तक वजीटा की लिए इसके बाद सीन जाता है डिमोरा पर यहां डिमोरा का स्पेल रेडी हो जाता है और वो बेबी पोरेन पर वो स्पेल डाल देता है जिससे थोड़ी ही देर में बेबी गोरेन काफी बड़ा हो जाता है जिससे देखकर जाइकुर काफी खुश होता है अब गोरेन अचानक से बढ़ा हो जाता है और उसे कुछ समझ नहीं आता तबी जाई को गोरेन को अपने साथ ले जाता है इसके बाद हम देखते हैं गुहान को वो हाइबर बोलिक टाइम चैंबर में नोन स्टोप ट्रेनिंग कर रहा होता है और अपनी ताकत पहले से और जादा बढ़ा लेता है द इसके बाद सीन जाता है वजीटा के पैलेस पर यहां ट्रॉंक्स कमांडर जिन के साथ तलवार चलाना सीक रहा होता है कमांडर जिन कहता है प्रिंस ट्रॉंक्स आप बड़े होकर एक अच्छे तलवार बाज बनोगे इस पर ट्रॉंक्स कहता है यह तो मैं भी पैले से जान जो कि काफी टेंशन में होती है तबी वजीटा उससे पूछता है क्या हुआ बुलमा तुम उदास क्यों फिर बुलमा कहती है देखो ना वजीटा डैड को कब से कॉल कर रही हूं पर कॉल कनेक्ट ही नहीं हो रही है मुझे उनकी चिंता हो रही है इस पर वजीटा कहता है अगर वजीटा डैड रोज मुझे कॉल करके बुला और ट्रंक्स के बारे में पूछते थे और आज तीन दिन हो गए है उनकी एक को नहीं आई और नहीं मैं उनको कॉल कर पा रही हूं अब तुम ही बताओ मैं क्या करूँ इस पर वजीटा कहता है तो ठीक है तुम आज ही अर्थ के लिए बुला को लेकर निकल जाओ और हाँ साथ में केकरोड को भी मगर ट्रंक्स यहीं रहेगा अब वजीटा को पता लगता है गोकु कहीं गायब है इसके बाद हम देखते हैं गोकु को जो कि यामोशी के साथ हाई हिल के इलाके में होता है यहां यामोशी अपन ठंड में कोई कैसे सर्वाइब कर पाएगा फिर यामोशी कहता है यह तो कुछ भी नहीं है इसके आगे का रास्ता और भर फिला है तब यामोशी को कुछ पैरों के निशान दिखते हैं जिसका वो पीछा करते हुए आगे बढ़ता है और गोकु भी उसके साथ होता है तब कोई भी हो सकता है मगर आर्डोस लगपक हजार से ज़्यादा आर्मी के साथ है तब यामोशी के सोल्जर कहते हैं यहां कोई नहीं है माई लोर्ड यह पूरा इलाका खाली है फिर यामोशी सभी को वापिस चलने के लिए कहता है अब सभी वापिस निकल पड़ते हैं लेकि गोकु कहता है यहां तो हस से ज़्यादा ठंड है अगर मैं कोई मोमेंट ना करूँ तो मेरी कुलफी भी जम सकती है लेकिन साथ ही मुझे चुकना भी रहना होगा यह तो सबने सच बात कई है यह कोई नोर्मल जगह नहीं है फिर गोकु इलाके की चान बिन शुरू करता है और बलर्ड कैवन के पीचो पीच पहुँच जाता है तबी गोकु को सेंस होता है उसके पीछे कोई है फिर कोकु पीछे मुड़ कर देखता है बहाँ है कैनिबल सें होता है अब गोकु उससे कहता है कौन हो तुम यहां क्या कर रहे हो फिर कैनिबल कुछ भी जवाब नहीं और एक और गैनिबल से इन को फिर गोकु कहता है ओ अच्छा तो तुम्हें फाइट करनी है वैसे फाइट के लिए मैं कब से चरस रहा हूँ तो चलो थोड़ा मजा कर ही लिया जाए तबी गोकु देखता है आस-पास और गैनिबल सा जाते है इस पर गोकु कहता है तो तुम लोग पूरी तैयारी से आए हो, फिर तो मुझे अल्टरांश्टिंग ही यूज करनी पड़ेगी, तबी गोकु अल्टरांश्टिंग में ट्रांस्फोर्म करने की कोशिश करता है, लेकिन वो ट्रांस्फोर्म ही नहीं हो पाता, अब सभी कैनिबल्स और ज्यादा स्माइल करन लगते हैं, फिर गोकु कहता है, ये क्या हो रहा है, मैं ट्रांस्फोर्म क्यों नहीं हो पा रहा हूं, अब गोकु फिर कोशिश करता है, लेकिन वो सूपर सेन में भी ट्रांस्फोर्म नहीं हो पाता, अब गोकु गुस्से में कहता है, भाड़ में गई सभी फोर्म, मैं त तबी एक कैनिबल से इन स्वोर्ड लेकर आगे बढ़ता है और गोकु की करदन काटने वाला होता है अब गोकु कहता है ये क्या कर रहे हो तुम फिर वो कैनिबल गोकु पर वार करता है उसे पहले ही सभी कैनिबल पर पाउरफुल की बलाश्ट हो जाता है जिससे वो अचानक गाइब हो जाते हैं तबी वहाँ वजिटा के इंट्री होती है ड्रैगन फायर स्वोड के साथ फिर अचानक गोकु नीचे खीच लिया जाता है लेकिन वजिटा गोकु को बचा लेता है और बलड कैवन के बाहर ले आता है तबी वजिटा कहता है बेवकु कहीं कई किस से पूछ कर तुम आ गए थे और चुप चाप खड़े होकर गर्दन कड़ने का इंतजार कर रहे थे फिर गोकु कहता है वजीटा मैं अपनी पावर ही यूज नहीं कर पा रहा था इस पर वजीटा कहता है बहुत हुआ मैं इस पूरी जगा को ही आकाई कर दूँगा तो दोस्तो आज के लिए इतना ही नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे आगे क्या होगा और हाँ बहुत ही जल्द हमारे दोनों हीरो में से एक मरने वाला है तो आगे की स्टोरी काफी खतरनाक होने वाली है तो अब मिलते हैं अगली मुलाखात में तब तक के लिए बाई बाई